अब क्वेश्चन नंबर 3.8, तो on a two lane road car A is travelling with a speed of 36 kilometre per hour. तो 36 kilometre per hour, this is the velocity of car A, तो इसको मैं वी ए लिख देता हूँ ना, तो ये कितना आ जाएगा 36 किलोमीटर पर आवर। इसको अगर मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करें, कर सकते हैं? अगर ये तो याद होगा आपको 36 को कैसे लिख सक-, लिख सकते हैं, multiplied by 1000 divided by 3600, तो फाइनली ये कितना आ जाएगा 10 मीटर पर सेकेंड, 10 मीटर पर सेकेंड। ठीक है। Two cars B and C approach car A in opposite directions with a speed. तो पहले स्पीड की बात कर लेते हैं। तो वी बी और वी सी इन दोनों के स्पीड इक्वल है। वी बी भी 54 है और वी सी भी 54 है। इसको भी मीटर पर सेकेंड में आप कन्वर्ट कर लेंगे, multiplied by 1000 divided by 3600। ठीक है, तो 54 को कितना लिख दोगे, 15 मीटर पर सेकेंड, और ये भी कितना आएगा 15 मीटर पर सेकेंड। ये इन्फॉर्मेशन गिवन है। अब देखिए टू लेन कार है, अ, टू लेन रोड है, तो मैं ऐसा दिखा रहा हूँ। तो ये क्या हो गया, बी हो गया, ये this one is car B और ये car C. Two cars B and C approach car A in opposite directions with a speed this. तो ये तो मैंने लिख दिया, ये वी बी हो गया और ये क्या हुआ वी सी। किसको अप्रोच कर रहा है, तो बी को, ए को अप्रोच कर रहा है, तो ए को मैं ऐसा लिख देता हूँ, ये ए लिख सकते। अब क्या कह रहा है, at a certain instant when the distance A B is equal to A C, तो ये ए पॉइंट है, ये बी है और ये क्या है सी, तो ये दोनों डिस्टेंस इक्वल है, इट इज़ 1 किलोमीटर, मतलब 1000 मीटर लिख सकते हैं आप इसको, ये 1000 और ये भी क्या हो गया 1000। यहाँ तक समझ आया। B decides to overtake A before C does. जब ये सिचुएशन रहता है जिस मोमेंट पे इन दोनों के बीच की डिस्टेंस इक्वल है, मतलब between A and C and between A and B दोनों 1000 है, तो बी के दिमाग में आता है भाई मैं इसको ए को ओवरटेक करता हूँ जिससे पहले कि सी इसको क्रॉस कर ले। बी सोच रहा है मैं ए को ओवरटेक कर लूँ उससे पहले कि सी इसको क्रॉस करे। लिख सकते हैं B decides to overtake A before C does, C जैसे इसको क्रॉस करता है उसके पहले ही। लिख सकते what minimum acceleration of car B is required to avoid an accident.
Avoid an accident. तो देखो ये क्या था, टू जो on a two lane road, तो टू लेन रोड में मान लो एक ऐसा निकल रही है कार तो दूसरा दो ही है, तो ये जस्ट क्रॉस करना चाहता है ताकि इसको क्रॉस कर ले और ये इसको आराम से सेफली ये बाहर आ जाए। तो हम लोग देखते हैं कि भाई इसको यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लगेगा। मतलब सबसे पहले ये सोचना पड़ेगा कि बी के पास टाइम कितना है। तो बी के पास टाइम कितना है, जब सी ए तक पहुँचने को है तो अगर मैं velocity of C with respect to A लिखूंगा तो दोनों को ऐड करना पड़ेगा because दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है। तो क्या लिखोगे आप, वी सी ए को V C plus V A, और आपने वी सी ए और कैलकुलेट किया हुआ है तो fifteen plus ten it would be twenty five kilometre, sorry twenty five metre, क्योंकि हमने कन्वर्ट कर लिया हुआ है इसको, ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब देखिए जो डिस्प्लेसमेंट है कितना है, थाउजेंड। अगर सी को ए तक पहुंचना है तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना है, thousand with respect to A, लिख सकते हैं ना यहाँ तक। तो with respect to A thousand metre, तो हम लोग क्या लिखेंगे, टाइम कितना है बी के पास, तो जितना टाइम इस सी को ए तक पहुंचने में लगेगा, डेफिनेटली सी भी इस तरफ मूव कर रहा है, तो इसलिए मैंने रिलेटिव यूज़ किया। तो कितना हो जाएगा, thousand divided by twenty five, forty seconds. मतलब बी के पास फोर्टी सेकेंड्स है, बट बी को एक्सेलरेट करने की क्यों ज़रूरत है, क्योंकि इसका जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो कम है। क्यों कम है, तो velocity of B with respect to A मैं लिखूंगा तो कितना आएगा, V B minus V A, because दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो वी बी कितना होगा, twenty five, sorry fifteen given हमने कैलकुलेट किया हुआ है इधर, ट्वेंटी फाइव, अ, फिफ्टीन माइनस टेन मतलब कितना, फाइव मीटर पर सेकेंड। और डिस्टेंस कितना ट्रैवल करना है, मतलब, अ, displacement of B with respect to A अगर देखना है तभी तो इसको ओवरटेक कर पाएगा, तो ये थाउजेंड मीटर, थाउजेंड मीटर और टाइम ये फोर्टी सेकेंड है। तो देखो डिस्टेंस जो है कितना, थाउजेंड, ये क्या होना चाहिए, यू टी, मतलब फाइव इंटू टी, टी मतलब कितना, फोर्टी सेकेंड्स। जितना सी को टाइम लगेगा ए को पास करने में उतने टाइम में उसके पहले इसको क्रॉस कर लें, तो एग्जैक्टली वही टाइम मैं निकाल लूँगा। तो प्लस हाफ एक्सेलरेशन चाहिए इंटू फोर्टी का स्क्वायर लिख दोगे, लिख सकते। अब यहाँ से देखिए कितना आ जाएगा, thousand two hundred plus Sixteen hundred A upon two लिख सकते हैं यहाँ तक? क्यों लिखा, कैसे लिखा, समझ आ रहा है? अपॉन टू इंटू ए ना, ए कितना आ गया? थाउजेंड माइनस टू हंड्रेड, ये कितना? एट हंड्रेड लिख सकते हैं क्या? डिवाइडेड बाय एट हंड्रेड। तो फाइनली आपके पास आंसर कितना होगा? One metre per second square. समझ आ गया? तो इसको समझते जाइए, इसको देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए अगर कुछ लग रहा है। और इसमें चैप्टर्स के भी वो एक्सप्लेनेशन आ रहे हैं, अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स रिलेटिव हो या फिर ग्राफ हो या कुछ भी हो PHYSICS का। आप देखते रहिए, चैनल पे रहिए।